Good morning friends and welcome to my channel मैं हूँ आपकी दोस्त लता और आज मैं आपसे बात करूँगी 15 ऐसे प्लांट्स की चोकि हम बड़ी अराम से बॉटल में लगा सकते हैं और मैंने लगाए ही हुए है तो सामने आप देखें मेरे बालकनी में ये एक ग्रूप है प्लांट्स का और इधर से शिरुआत करते हैं सबसे पहले आप एक रेड बॉटल देख रहे होंगे गोल सी इसमें मैंने स्पाइडर प्लांट लगाया हुए है और आप खुदी देखें कि ये स्पाइडर प्लांट के कितने सारे बेबी स्पाइडर प्लांट्स भी निकल रहे हैं ये ड्रेसीलिया का प्लांट है इसको हम सौंग ऑफ इंडिया भी बोलते हैं तो ये आप देखें जरा सी जगह में राम से ये सारे प्लांट्स लग गए और अच्छे खासे बढ़ भी रहे हैं तो आप भी कोशिश करें कि प्लास्टिक की बोटल्स को फेंके नहीं उनमें बड़े सानी से आप छोटे मुटे प्लांट्स लगा सकते हैं तो चले फिर आगे भी देखते हैं प्लांट नमबर फोर ये है सिंगोनियम की दो वेराइटीज मेरे पास जो डार्क ग्रीन वाला है इसको हम सिंगोनियम सिल्वर लाइन प्लांट पी बोलते हैं और ये बड़े पत्तों वाला है ये ने नमल सिंगोनियम है ये वाले भी मैंने बॉटल्स में लगाये हूए हैं बॉटल्स आप पैचान गए होंगे एक तो यह है पेपसी की बॉटल है और दूसरी वाली कुकिंग ओईल की बॉटल है इनको मैंने पेंट कर दिया और आए दिन मैं इनसे कटिंग्स लेती रहती हूँ तो है ना मज़ेदार बात चार प्लांट्स मैंने आपको दिखा दिये इवन ये एक और बॉटल में मैंने बड़ा वाले पत्तों वाला सिंगोनियम हाल ही में लगाया है अब हम पहुंचते हैं अपने फिफ्ट प्लांट पे ये भी देखें बॉटल में लगा है प्लास्टी क एक बेबी प्लांट इसी बॉटल में निकला तो बड़ी ओवर क्राउडिंग हो रही थी फिर मैंने उस बेबी प्लांट को निकाल करके तूसरी बॉटल में लगा दिया कैसा लगा मज़ेदार लगा ना आपको आराम से देखें बॉटल में अच्छा नेक्स प्लांट पे ह एक बड़ी सी बॉटल थी उसमें लगा दिया और फिर वहां से कटिंग्स निकाल निकाल के यह जो चोटी होर्लिक्स की बॉटल है जिसमें मैंने पेंट नहीं किया है दूसरी औरेंज है सर्फेक्स लीक्विड की बॉटल है इसमें लगा दिये कितने बड़े बड़े हो ग तो यह देखें सारे के सारे कटिंग से भी उपते हैं और बॉटल में भी अच्छे गासे चल रहे हैं अब हम आते हैं अगले प्लांट पे यह वाला भी देखें हली मैंने इसका एक वीडियो बनाया था ड्रेसीनिया बोलते हैं यह भी एक और विराइटी है ड्रेसीनिया बोट लीली और यह देखें किता खुबसूरत है यह मैंने ओयल केन की बेस को काटके लगाया है और यह कुछ और सर्फेक्सल लीक्विड डिटरजेंट बॉटल्स हैं उन बॉटल्स को भी रीसाइकल करके यह मैंने रोहियो के प्लांट या बोट लीली कहते हैं उसको यह प्लांट आगे से आगे बढ़ता जाते हैं और अब हम इन बेवी प्लांट को भी काटके निकालके दूसरे गंबले में लगा सकते हैं अब आप यह देखें खुबसूरत सा प्लांट नमबर 9 जो केना लीली कहलाता है और यह लगा हुआ है एक टॉफी की कंटेनर में और ख लगा सकते हैं मैं यही एक पॉसिबिलिटी दिखाना जा रही हूँ कि एक कंटेनर गाडनिंग भी जो लोग फ्लैट्स में रहते हैं या बालकनी में रहते हैं वो लोग अराम से कर सकते हैं और जो प्लांट जमीन में लगते हैं वो पॉटल्स में भी लगाए जा सकते हैं तो ये देखें टॉफी के एक जार को मैंने रेड पेंट कर लिया और अब ही आप देखें अगला प्लांट नमबर 10 ये पर्सलीन का प्लांट है और ये बड़ी असानी से कटिंग से लग जाता है और ये भी एक जूस की बॉटल को मैंने रिसाइकल कर आ है कितना असान है प्लांट लगाना और फ्री में हमारे पस कई बॉटल्स तो घर में होती है ये प्लांट नमबर 11 चुकि अजवायन लीफ प्लांट कहते हैं इसको और इसके बहुत सारे मेडिसिनल फाइदे भी हैं ये इसके पकोड़े भी बनाए जाते हैं और ये कर लिया और कुछ कॉफी के मग और चाय के कप हैं इनको भी रिसाइकल करा है इनमें भी जेट की कटिंग्स लगाई होगा है ये थोड़े क्रैक हो गए थे आशे करते हूं आपको ये वाला वीडियो पसंद आ रहा होगा अगर पसंद आ रहा हो तो सिब्स्क्राइब करना भूलें और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएं ये एक और चूस की बॉटल थे उसको ब्लैक पेंट करके मैंने रिसाइकल करके उसमें भी अजवायली फ्लांट की कटिंग्स लगाई थी तो आप ये देखें कितना असान है ये वाले प्लांट लगाना जस्ट कटिं इसे पेंट किया जा सकता है या नहीं भी करें तो भी ऐसे भी चलता है और ये देखें खुबसूरत से पत्तोवाला प्लांट नमबर 13 इसको हम कहते हैं फाइलो डेंडरॉन और ये मैंने बहुत बड़े गंबले में भी लगाया है और ये मैंने जान बुझ कर चूस बॉट प्लांट देखाना है इसको इरन्थेमम बोलते हैं इसको मैंने पहले भी वीडियो करा था बॉटल में भी ये लग जाता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है आप जरूर देखना और अब सबसे मज़िदार और इंट्रस्टिंग प्लांट दिखाना है आपको य अब लिया है उसमें थोड़ी सी मिट्टी डाली थोड़ी सी गुबर की काद डाली और ये मैंने 6-8 महीने पहले छोटी छोटी-छोटी कटिंग से लगाया था कलांचो इस प्लांट का नाम है और आपको एक चीज़ वार मतानी है कि जरा सी जगे ये घिरता है जरा सी हो गया यहां से हम आगे कट करके भी लगा सकते हैं तो आई होप आपको ये सारे की सारे आइडिया अच्छे लगे कमेंट बॉक्स में मझे जरूर बताना कि आपको प्लांट्स लगाने की इंस्पिरेशन मिली की नहीं और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्र फिर मिलते हैं किसी और दिन किसी और नई इंट्रस्टिंग जानकारी के साथ अब तक प्लांट्स जुरूर लगाते रहें और अपनी जहत का ख्याल रखें थैंक यू